उसोको आकमन तवा भयो जबा पोईलोर दोस्रो विशयुगदले संसारलाई छेद बिछेद बनाये गो थियो साथे तेस्रो विशयुगदको त्रास पनी छंदे थियो येसे कारानले गर्दा संसार भरेने शान्तिको बहस शुरू हो दे थियो बुद्ध को संदेश पनी व्यापक बन दे थियो हरेक को मनले फेरी एक छोटी बुद्ध राय खोर दे थियो अब एसको लागी संचार भरेका शान्ति प्रेमी विचारक दार्शने कर ले जे कृष्ण मूर्तिला चनट गरे का थिये रा थियो सोपिकल सोसाइटी नामक्षस्था को इस्थापना गरे रा कामपनी कर दे थिये तर अन्तमा कृष्ण मूर्तिले शत्य को कुनेपनी मार्ग हुदईना शंगठन हुदईना बन्दे थियो सोपिकल सोसाइटी को बिगषन करे रग गुरुशिश परंपराने नमानी घशडा गरे। यो संगाई विश्व माई शांती ल्याउनको लागी अध्यात्मिक जगत्म गरी को सबय वन्दा ठूलो प्रयास को अशपलतार रग्षमाप्ती भायो। नमस्कार, मेरो नाम स्वामी आत्म पुस्प योगया मेडिटेशन टीचर, नेपाली फिलिम इन्रस्टी माई एज असिस्टेंट डिरेक्टर काम गरेगाचु। रब मेडिटेशन लाए विश्व वरिफाई लाए शंशार लाए उच्छब मै बनावने अभियान माचु। आज मतपाई लाए एस यूग का एक बुद्ध पुरुष बवान श्री रजनीश को बारेमा कुरा गर्न गोई रहेकुचु। जस लाए शंशार ले उच्छो भनेरा चिन्ने गर्चु। इए विडियो लाए अंतिम सम्मेहर नो अला शाथे एस यूटुप चैनल लाए सस्क्राइब गरी विडियो लाए धरे भन्द धरे माज शियर गरना नभुलनो अला। पुष्प अफ्लावरेंग अफ कंशेस्नेस। बुद्धपुरिश्को धार मा ओशो यूटा नभिन्तम शुरुआत हो। बिगत को खुनेई पनी परंपरा संगा ओशो को खुनेई पनी शम्मन्दा शोईना। बरु ओशोगो आगवन संगाई शमयाने दुई खंडमा विभाजन हुँँचा ओशोग पूर्व रा ओशोग पस्चार। सानेमा जोतिसले शादवर्षको मेरमाय म्रेति हुँचा भनी दियेको कारर। मेर्थु कस्ट उन्च हला वनेयर जान्ने इचाले प्रायमायाचे मरेको ठावुँचा निकि घार्शम मे जाने ले गरन हुँचता हुचा यूली रा पज़ीय आफने मिर्थुलाई हेर जान्ने इचाले मिर्फु को प्रतिक्ष्या गरना लागनु भयो ध्यान माँ भस्ष्न धालनु भयो तरह मिर्फु उसको उँच जो मिर्फु संगहा डराऊteen is.... जो मिर्फु को साथ शचेतकार गर्परत जो मिर्फु अशंभव चा बनिया जश्ते ही शाद बर्शा बितियो ओस्षो को मिर्थु भायना रा अजही मिर्थु लाई जानने प्यास बड़े र गईयो रा इसको खोज अजही व्यापां गईयो साथ साथे इसकूल कलेज को पड़ाई पनी चली राखियो तरह ओसो बने साथे प्राकिर्दिक महाज मार हैर रहाश्ययक को खोजमाने मस्ताहन उन्तियो एग जाम दिनको लाईगी माथ ट्राइशकूल कलेज जाने गर्न उन्तियो रपनी साथे प्रथाम आऊन उन्तियो एसे क्रम मा जबलपूर जयन कलेज मा दर्शन सास्त्र गधेन गर्दा गर्देई 21 मार्च 1923 गर्दिन शम्भोतिक अनभब गर्ण भयो यानी बुद्धत्यो प्राप्ति गर्ण भयो यो संगे अंतता पिर्थिपिले एक बुद्ध पुरुष जन्माउन शफल वायक चा जसले संसारलाई शांती आनंदर उस्चप को यात्रमा लई जाने चा ओशो पड़ाई मा पनी एकदमी तेज हुनुन थियो बाद विवाद मा सदे प्रथमा उनुन थियो मास्टर डिग्री मा उनिवर्शिटी टपर गवर्ड मेडलिस्ट हुनुन थियो ओशो ले आपनो जिवन काल मा करीब डेर दुई लाख किताब पन्नु भायगो चा पची समबनी आफ़ले पड़ेका एक लाख उतक्रिष्ट किताब वर्णु को शांग रहने चियो शुरी-शुरु मा ओश्चो को बुवा बन्नु थियो हामरो घर मा लाइबेरी छा तरब पची बन्न थालन भायो लाइबेरी वा हामरो गहर छा किना मने घर मा किताब बायक अरु केई सामन राखने ढाउं थियो किताबले सब्बै भरीये ग थियो ओस्ट को पन्ने छेमातानी एकधम अध्भूत थियो अरुले हेर्दा हेरीक पाना पल्टा आएको मात्र देहीं थियो तर पचीश जहां बटर सोदे बनी ओसोली सपे बंदीना सपन उन्दियो एस्ते अध्भूत छे मता विवेकान अंदा को बनी थियो माले बनी किताबलाई स्क्यान गरे रपनना सपन उन्दियो जसको चे ध्यानको मांदे माट थाड़ाई खुलेको उन्च उशामाचे एस्तो अध्भूत छे मता आउने गर्छा राई उनिवर्षिटी को पड़ाई सागे बाची ओसोली कही बर्ष दर्शन शास्त्र को प्रफेसर ग्रूप मां कलेज में काम गर्नु भायो राई पची प्रफेसर को जागीरी छोडे रा मनुष्य जाती लाई आमल रूपले रुपांदर गरे रा नया मनुष्य को जन्माउने उदेश्यले निश्की नुभायो रा आचारी स्री रधनिश्को नाम ले चीनिदा थाल मुभायो ओशको नया मनुष्य हो जोरबादी बुद्ध यो एस्तो मनुष्य जो जोरबाद जस्तो भौतिक संशार मा पनी रमाउना सक्छा रा बुद्ध जस्तो शांत भाय रा ध्यान मा पनी बस्ना सक्छा भौतिक्र अध्यात्में दुवे इतिरा शम्पन्न जवर्वादी बुद्ध एवड़ा पूरा मनुष्य हो उसको नया मनुष्य ने भविष्य को लागी एक मात्रा आशा हो यो बायक पिर्थिविमा कुने पनी अस्तितो बांकीर अने छैना यातो तेस्त्रो विष्य योग् आत्मा पर्मात्मा शोर्गा नर्का को फिजुल भहस बात्रा बेल्कुल एक मुक्ता भायरा पहिलो चोटी ओष्य ले अध्यात्मा लाए विज्यान रा तर्गा को आधार मा खडा गार्नु बायो ओष्य विज्यान प्रविदीलाई अपनावन शके नाव भने हमी गरीबी को स्वारका ब्ष्यात्माट्र भीज्यान र्प्रवि दीलाई ब्लाई घैना ओशीबलाई विज्यान प哦 यह उन्यात्मात्य लिए अध्यात्माहां हिज्यान प्रविदीलाई एक aisाध्यान और तो आपनाऊ पने कर देद् भीविन धर्म का मानिशारले, बिभीन राष्ट्र बिभिन जाति का मानिशारले शाधाना गरे। इतिहास में अवड़ा नौलो प्रयोग थियो जुन अश्यक पाला में संपन्न भायो अईले पनी अश्यक आस्रम हरुमा यो चली राहे गोच अश्यले बिगात का शंपून धर्मसास्त्र शंपून बुद्धा पुरुष हरुमा बनी बोलनु भाये गोच जस्तों बुद्ध जीशस, क्रिष्ण, मुहम्माद, लाउच्चु, कबीर, नानग, दादु, मलुगदाष, मीरा, शीब, आनि क्रिष्ण संपून बोल्ड़ाई करदा श्यम क्रिष्ण ने आपनो गीता को ब्याखे दीर आहे गोच अश्यक बुद्धा को बारे में बोल्ड़ाई करदा श्य रगसोले यो बहाइक पनी श्रमाज, राजनिती, कला, शीच्या, परिवार, गरिबी, परियाबरण, जन्शनक्या पिश्पोट, परमार युद्ध, महाबारिवार हुना सकने, विश्व संकत, हरुमा पनी आपनी आप्रो क्रांतिगारी जीवन दृष्टी दिन बयाई रगसोले आपने साधक्र शिशारुमाज, बलनु भायक उप्तर संदेश, करिव साथ योटा पुस्तकरुमाँ प्रकाशीच्छन, आजसमा स्वाय भन्दा पड़ी भाषामा अनुबाद वैशकेगुछ, र 9000 घंडाको अडियो 5000 घंडाको वीडियो रेकर्ट पनी उपलब रगसोले संदेश, कुने शिद्धान्त हईना, कुने चिंतन हईना, यह उटाए कीमिया हो, यह उटाए बिग्यान हो, यह उटाए मनिश्याला रुपा अंत्रण गर्ना साथ्चा, रगसोला शुन्ना आउने को अध्यादिक भीर्ट लागना थाल्यों, इनी हरु मत्ये दे प्याश्च, उनी हरु मा मत्रे काम गर्ने उदेशियले, नव सन्याश शुरुवात गर्नु भायो, राफु बनी आचर्य स्री रजनीश पार्टा, भगवान स्री रजनीश को नाम दे चिनिनना थाल्नु भायो, ओसोले सनातनी परमपरा मा हरावने लागेगो, सन्याश को सुन्दर परमपरालाई नया धंगा भाटा पुना जिवित गर्ने काम गर्नु भायो, ओर्षक नव सन्याश पुरान शन्याश बन्दा बिल्कुले अलग छ, एसमा सुरु हात में कुने चीत पनी छर्नु पर दे न, कुने नियम साद न पर दे न, शन्सार में रहने, परिक्र बांदर अड़को लागी, हरेक दिन शाधना चाहीं गर्दे जाने, शन्सार में रहने तरह शन्सार को न हुने, कुने पनी चीज मा अटाच्मेंट न रहने, बाहिर बाद सबे चीत अरू भागी रहने, जिजे मन लाग्चा मन लाग यू चीज गर्दे लाने, हरेक ब्याग्ति हरू अद्धोति अच, हरेक ब्याग्ति हरू फरक परत्धा, शपरक आपने अलग ब्याग्तित तो भायको काराणी, शपर जान लाए बाईर बाट य्युडए नियम दिन अलाई, दिन वे इक दामें गलत होंच, ते बार अपने शमास दो आरा, आपने नि भुले का छहूं, भाईरे हराय का छहूं, अब आप वित्र फर्किनु पर्छा, हेर नु पर्छा मनमा लागेको जुन कालो फोर मैला आछे, हमरो जुन श्यमात आपाट छुटी आउने काम गरेगेशा, अव तेसलाई साथना द्वारा पखालनु पर्छा, शुद्धा करनु पर्छा, माइन्ड को ट्रांस्फर्मेशन करनु पर्छा, और सो बन्नु जा मनुष्यकों बास्त माइन्ड को ट्रांस्फर्मेशन को लागे, ओसले करीब 6 से ध्यान बिधी धिनु भाएको छा, ओसले को शक्रिया ध्यान बिधी अईलेको एस यूग को लागे, सब यहांदा मत्त पूर देन मत्त को यह वड़ा देन हो, विगत मा जथी पनी ध्यान पद्धा ती हरू बिका कि कहीं थोरे मानचिया अलाँ, काम गर सा, विगत मानचिया ध्यान बड़ाते हूने देखिण चा, गहीं थी धेर ध्यान पद्धाण को जरूर अधिया थे पहले कुछा, जो धारमिक द्धार्मिक भ्याग दिया भाएको ती हरू अधियान, गर थे हरे अले हरे मानचिया ध तो ले बश्नेय नपार नेगेरी उभीये रही एक्टीब भायरा चे पहले आपू बिद्रवाय को तनाप बेचेईनी पीडा शंता आप जन्मू जन्मा को पीडा कुंठा फ्रास्टेशन डिप्रेशन इस बढ़ चीजार लाए जे विवन्न थेरापीको मात्यम बाट भायरा निकाले रहा फ्याकितीरे आणि सपयी चीजार बाट मनलाई शरीला हल का बनाए रहा आनन्द शान्त भायपासाडी बलल बशे रहा शान्त भायरा ध्यान को यात्रामान जाने उसक्रियो ध्यान एकदुमे बईग्यानिक छा विशस्वास्ते संगठन बाट पनी यो प्रमा अध्यात्मिक यात्रामा जान चाहन चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन्चन आफ़ा ओष्वरा ओश कोलग झख़णुनी रोरी केकश चील पमुलितर से लिए उससाफ शुके उस Once और आफ़ा बदNow Toughी चानल होुले मेरी एस यूटीऊ हन्त चानल है जाई ऊचो, जाई गुल देड़!